नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आपका YouTube चैनल में और आज दोस्तों बहुत ही खास्टोपिक हम आपके लिए लेकर आएं हैं जिसमें हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों यदि किसी ने कामधंदा आपको बांध दिया है तो करें हैं टोटका दोस्तों बहुत लोग होते हैं आज के समय में जो अपने बिजनेस अपने कारोबार को लेकर परिशान रहते हैं उनका कामधंदे को किसी ने दोस्तों बान दिया है और जकर दिया है आपका कामधंदे में आप रुकावटें आ रही हैं आपके काम नहीं बन पा रहे हैं आपक बढ़ा सकते हैं तो मैं उमीद करता हूँ आपसे कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों अधिकांस लोग या कहते हुए नजर आते हैं कि पता नहीं हमारे धंदे को किसकी बुरी नजर लग गई है विवसाई चल ही नहीं पा रहा है लाब की अपेक्षाहानी अधिक हो रही है अत्वा यह कि पिछले दो महिने से धंदे में अचानक रुकावट आ गई है जिस गती से विवसाई चल रहा था एकदम से गती अवरूद हो गई है शायद हमारे दंदेों किसी ने बांध दिया है तो दोस्तो आज का जो विज्ञान युग है वो इस चीजों को दोस्तो कम मानता है लेकिन आज के समय में प्रगती जोस्तो बढ़ाने के लिए कारियों को करने के लिए आपको इन उपायों टोटको करना ज़्यादा जरूरी होगा तो दोस्तो बहुत लोग आज के समय में ऐसे होते हैं जो आपके कारोबार को देखकर खुश नहीं होते हैं वो चाहते हैं कि इनकी प्रगती हमारे से आगे ना निकल पाए तो ऐसे में दोस्तो लोग आपके कारोबार के उपर बूरी काला जादू जैसे इस किरियाओं को करवाना शुरू कर देते हैं जिसे कि आपका जो भी बिजनस चल रहा है जो भी कारोबार है वो नीचा बढ़ना शुरू हो जाता है तो ऐसे में आप क्या टोटका कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ आपके लिए एक बहुत ही विश्वश्चनिया श्रीदुर्गा सब्तमी का एक अत्यांत प्रभावशाली मंत्र है जिसका आप अगर रोजाना जयाब करते हैं पूजा पाट के दोरान तो आप इन समस्याओं से चुटकरा आपा सकते हैं बहुत ही जल्द अब ये बहुत ही प्रभावशाली मंत्र है अब इसको आप हमारे दोस्तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं मैंने इस मंत्र को दिया है आप हमारी दिये नंबर पर कॉल कर भी इस मंत्र को जान सकते हैं तो दोस्तो इसका विधी किस प्रकार से वो मैं आपको पता देता हूँ कि शिरी दुर्गा सब्तमी कहा यह मंत्र अत्यनत प्रभावशाली है कभी ऐसी अनुभूती हो की विपार को किसी ने बांधिया हो तो विपारीक प्रतिष्ठा पर प्रत्या मा दुर्गा का सिंग पर सवार कोई चित्र अपने मुर्ती स्थापित करनी है घर के अपने घीक दीपक जलाकर पीली सरसों के कुछ दाने बाए हाथ में मुठी बंद करके रखे और सीधे हाथ में रुद्राक्ष की माला को पकड़े कपड़े से अपने ढख लेना है एक कागर होकर प्रोक तो अपने मंतर का जाप करना है और एक माला पूरी होने पर बाए हाथ में रखे हुए सरसों के दानों को पूरे व्यवसाइक स्थल पर आपने क्या करना है दोस्तों दसों दिशाओं में बिखेर देने है अब ये प्रयोग एक मास तक अपने लगातार करना होकर उसके पश्चाथ जो रिजल्ट होगा आपके सामने होगा आपका कारोबार दिन रात बढ़ता ही जाएगा तो इस आप अपनी व्यवसाइ जो भी कारोबार आप करते हैं उसमें प्रोब्लम्स आ रही हैं उस सबसे उसकारा पास सकते हैं तो उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करना शेर करना चैरल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले जल्द नमबर पर जिरूर कोल करें धन्यवाद